इस लेक्चर में फरलो और पेरोल के बारे में डिस्कस करेंगे। दोनों रिसेंटली न्यूज में है। क्या मतलब होता है दोनों का, दोनों में क्या सिमिलरिटीज हैं, समानताएँ क्या हैं, क्या डिफरेंस है, क्या दोनों में अंतर है। फरलो और पेरोल, पेरोल का मतलब छुट्टी या अवकाश होता है और फरलो का मतलब भी गैर हाजिरी की छुट्टी। कब दिए जाते हैं और किस टाइम में दिए जाते हैं, किसको दिए जाते हैं ये छुट्टी। देखो, जब कोई आदमी जेल में होता है, इम्प्रिजनमेंट में है, कोई जेल में है लॉन्ग टाइम के लिए, लॉन्ग टाइम के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, लंबी अवधि के लिए, तो तब उसे जो छुट्टी दी जाती है उसे बोलते हैं फरलो या पेरोल। दोनों में अंतर क्या होता है फिर फरलो और पेरोल में? फरलो मैटर ऑफ राइट है, यानी कि उसका अधिकार है जेली का, कैदी का जो जेल में है, कि उसे फरलो छुट्टी दी जाए। पीरियोडिकली उसे दी जाती है ये समय समय पे, और तब ये छुट्टी दी जाती है ना, उस कैदी को कोई भी रीजन देने की जरूरत नहीं है, कोई कारण बताने की जरूरत नहीं है कि किस लिए छुट्टी चाहिए। तो किस लिए दी जाती है फिर ये? ये इसे छुट्टी दी जाती है ताकि वो अपनी फैमिली को रिटेन कर सके, सोशल टीज को रिटेन कर सके, यानी कि अपने जो परिवार के कर्तव्य हैं, ड्यूटी हैं, उसको भी निभा सके जेल में रह के। ये प्रिजनर को दिया जाता है। लेकिन पेरोल मैटर ऑफ राइट नहीं है, ये अधिकार नहीं है, ये उस आदमी को डिनाई किया जा सकता है, मना किया जा सकता है उसे पेरोल देने से। कौन देता है ये पेरोल और फरलो, ये छुट्टियाँ कौन देता है, ग्रांटिंग अथॉरिटी कौन सी और किस एक्ट के थ्रू दी जाती है? दोनों की दोनों प्रिजनर एक्ट है एक 1894 का, इसके थ्रू दिया जाता है ये फरलो हो या पेरोल हो। लेकिन ये देखो जो प्रिजन है, जेल है, वो स्टेट सब्जेक्ट है। हमारे संविधान में भाई साहब आपको पता है तीन लिस्ट हैं, सेवंथ शेड्यूल है जो, उसमें तीन लिस्ट हैं, एक सेंट्रल लिस्ट, एक स्टेट लिस्ट और एक कंकरेंट लिस्ट। जो स्टेट लिस्ट में कानून आता है, मतलब सब्जेक्ट आते हैं, विषय आते हैं, उन पे स्टेट सब्जेक्ट जो हैं उन पे केवल और केवल स्टेट गवर्नमेंट नॉर्मल सिचुएशन में लॉ बना सकती है। नॉर्मल सिचुएशन में, अगर इमरजेंसी सिचुएशन है तो सेंट्रल गवर्नमेंट भी बना सकती है इन सब्जेक्ट पे जो स्टेट लिस्ट में आते हैं। लेकिन सेंट्रल लिस्ट में जो आते हैं सब्जेक्ट, जो भी विषय लिखे हुए हैं, उन पे केवल और केवल सेंट्रल गवर्नमेंट ही बना सकती है और कोई नहीं बना सकता। जो कंकरेंट में आते हैं उन पे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों बना सकते हैं, लेकिन जो सेंट्रल गवर्नमेंट का लॉ बना हुआ है वो ही माना जाएगा, वो ही प्रिवेल करेगा। तो भाई साहब देखो, प्रिजन तो है स्टेट सब्जेक्ट, यानी कि जो प्रिजन एक्ट है हर पर्टिकुलर स्टेट गवर्नमेंट का अलग अलग है। हर किसी स्टेट गवर्नमेंट का जब लॉ अलग है तो हर किसी स्टेट गवर्नमेंट के जो रूल्स हैं वो भी अलग होंगे। तो सारे रूल, सारे स्टेट के रूल तो हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है, काफ़ी सारे स्टेट हैं हमारे देश में, आपको पता ही है। तो नॉर्मल क्या होता है, इसकी ग्रांटिंग अथॉरिटी स्टेट एग्जीक्यूटिव देता है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, ग्रांट करती है, पेरोल हो या फरलो हो।
लेकिन इसको अगर मान लो स्टेट एग्जीक्यूटिव ने रिजेक्ट कर दिया, मान लो कैदी ने डाली पिटीशन कि मुझे छुट्टी चाहिए, उसने एप्लीकेशन डाली कि मुझे छुट्टी चाहिए, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट ने मना कर दिया, तो स्टेट गवर्नमेंट के डिसीजन के खिलाफ वो हाई कोर्ट में अपील कर सकता है कि मुझे छुट्टी नहीं दी गई, मुझे छुट्टी दी जाए। तो हाई कोर्ट चाहे तो छुट्टी ग्रांट कर सकता है वो देख के केसेस को। और एक और बात याद रखनी है कि देखो जो रेगुलर पेरोल होती है उसके अलावा भी रेगुलर मान लो किसी को रेगुलर छुट्टी दी जा रही है, उसके अलावा भी जो जेल में सुप्रिडेंट होते हैं ना, सुप्रिडेंट ऑफ जेल, वो भी पेरोल दे सकते हैं सात दिन के लिए छुट्टी, इमरजेंसी केस में ग्रांट कर सकते हैं, उसे सात दिन की छुट्टी दे सकते हैं। मान लो उसकी फैमिली में कोई डेथ हो गई है या कुछ और हो गया, तब भी उसे छुट्टी दी जा सकती है। अब दोनों में सिमिलरिटी और डिफरेंस क्या है थोड़ा ये डिस्कस कर लेते हैं। ये मैप देखिए आप, ये टेबल देखिए, टेबल इधर फरलो और इधर पेरोल। पेरोल अवकाश मान लो, छुट्टी मान लो, फरलो मतलब गैर हाजिरी की छुट्टी मान लो हिंदी में। फरलो में पहला डिफरेंस ये है कि मैटर ऑफ राइट है ये, यानी कि जेली का अधिकार है ये, जो भी कैदी है उसका अधिकार है ये छुट्टी लेना, फरलो लेना। लेकिन ये मैटर ऑफ राइट नहीं है पेरोल। और इसमें मैक्सिमम फरलो में ट्वेंटी डेज की, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी डेज की छुट्टी दी जा सकती है। और एक साल के बाद जब कैदी ने एक साल की सज़ा काटी है, एक साल तक जेल में रहा है, उसके बाद ही फरलो दी जा सकती है। और पेरोल मैक्सिमम नाइन्टी डेज के लिए दी जाती है, नाइन्टी डेज नीचे लिखा हुआ है, आप इसमें नाइन्टी डेज लिख लो। लेकिन ये मैटर ऑफ राइट नहीं है, उसका अधिकार नहीं है, चाहे तो अथॉरिटी इसे मना कर सकती है, समझ रहे हो। और जब फरलो दी जाती है इसमें कैदी को कोई भी कारण बताने की जरूरत नहीं होती, कोई भी कारण, लेकिन इसमें कारण बताना होता है पेरोल में, वरना जो ग्रांटिंग अथॉरिटी है वो मना कर सकती है। इसमें क्या है, जो पीरियड है फरलो का वो रिमिशन ऑफ सेंटेंस में ट्रीट किया जाता है, कंसीडर किया जाता है। यानी कि जान मान लो आदमी ने छुट्टी की है तो उसकी सजा में काउंट होगा। जैसे मान लो भाई साहब आप किसी कंपनी में जॉब करते हो, आपको छुट्टी दी गई है, मान लो आपको छुट्टी दे दी गई, लेकिन आपको छुट्टी दी है उसके बाद भी आपको सैलरी मिल रही है, छुट्टी की भी सैलरी मिल रही है। इसी तरह से इसमें कि वो पीरियड आप भले ही ट्वेंटी वन डेज के लिए छुट्टी पे गए हो, वो सजा में आपकी काउंट होगा। मान लो तीन साल की चार साल की सजा है, उसमें आपका काउंट होगा ट्वेंटी वन डे, लेकिन इसमें काउंट नहीं होता, इसमें काउंट नहीं होता, ये आपको याद रखना है। ये payroll is not counted as a remission of sentence, और मैक्सिमम नाइन्टी डेज के लिए एक साल में इसमें दी जा सकती है पेरोल नाइन्टी डेज के लिए। और इसमें देखो किसी भी प्रिजनर को मान लो ऐसा नहीं है कि उसे पेरोल दे दिया, पेरोल दे दिया लेकिन बाद में फरलो नहीं दिया जा सकता, ऐसा नहीं है। पेरोल के बाद भी उसे फरलो दिया जा सकता है, छुट्टी दी जा सकती है। वो पुलिस अथॉरिटी देखेंगी, रिपोर्ट तैयार करेंगी कि उसका कंडक्ट कैसा है कन्विक्ट का, जो दोषी है कैदी है उसका व्यवहार कैसा है जेल में, उसके बाद उसे अथॉरिटी देती है फरलो। इसमें देखो कोई रीजन देना नहीं पड़ता फरलो में, लेकिन इसमें रीजन देना पड़ता है, इसमें ग्रांटिंग अथॉरिटी को कारण बताना पड़ता है। और फरलो का एक ही मकसद होता है कि ताकि वो अपनी फैमिली को रिटेन कर पाए, अपनी जो फैमिली है परिवार है उसकी ड्यूटी कर्तव्य भी निभा पाए। केवल एक ही इसमें मकसद होता है उसे फरलो देने का। तो यही दोनों में मोटा मोटा सा डिफरेंस है।